हेलो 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 बच्चों, तो कैसे हैं आप? मैं आपका बड़ा भाई, आपका गुरु, आप सभी बच्चों का स्वागत करता हूं बेटा NCERT Wallah चैनल पे। तो बच्चों, मैं द कुशवाहा सर आप सभी को पढ़ाने वाला हूं आज। क्या पढ़ाने वाले हैं बेटा आज हम लोग? तो आज हम लोग बेटा डिस्कस करने वाले हैं टॉपिक आईटीएफ। आईटीएफ मतलब Inverse Trigonometric Function को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। प्रीवियसली हम लोगों ने डिस्कस किया था बच्चे रिलेशन और फंक्शन को। तो सर उस चैप्टर का इसमें कुछ इंपैक्ट है क्या? तो यस सर, थोड़ा सा इंपैक्ट है, इतना सा इंपैक्ट है। क्या इंपैक्ट है सर? सर उस चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ा था रिलेशन और फंक्शन के बारे में। जब हम फंक्शन के बारे में आगे पढ़ते हैं तो हमको मालूम पड़ता है कि एक चीज होती है इनवर्स फंक्शन। क्या होता है इनवर्स फंक्शन, क्यों होता है इनवर्स फंक्शन? तो सर कहा यह गया कि किन चीजों का आप इनवर्स निकाल सकते हैं। तो एक स्टेटमेंट है बेटे कि केवल वो फंक्शन का इनवर्स निकाला जा सकता है जो आपस में वन वन और ऑन टू हो। मतलब कोई फंक्शन अगर बाइजेक्टिव है तो हम कह सकते हैं कि सर उसका इनवर्स निकलेगा, अगर बाइजेक्टिव नहीं है तो फिर उसका इनवर्स नहीं निकलेगा। तो सर अब यहां पर एक डाउट आ गया मन में, हमने कहा क्या डाउट आया? तो आपने कहा अरे सर सुनो ना, जैसे आप ट्रिग्नोमेट्री की बात कर रहे हो यार यहाँ पे तो, और आप बात कर रहे हो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री की, इसका मतलब आप ट्रिग्नोमेट्री वाले जो हमारे फंक्शन थे आप उन्हीं का इनवर्स निकालोगे। लेकिन सर हम तो ये जानते हैं कि हमारा जो ट्रिग्नोमेट्री में है, लाइक मैं साइन ले लूं अगर यहां पर, तो वो ग्राफ कुछ ऐसे जा रहा है, उड़ता हुआ लहरता हुआ बिल्कुल चला जा रहा है, बिल्कुल देख रहे हो ऐसे बिल्कुल लहर रहा है। तो सर ये तो ग्राफ है, बहुत बड़ा डिजाइन बना जा रहा है। तो सर अब बताओ ना जरा, ये वाला ग्राफ आपका कहां से वन वन ऑन टू दिख रहा है सर? ये वाला तो कहीं से वन वन ऑन टू नहीं दिख रहा है, तो इसका इनवर्स आपने कैसे निकाल दिया? आया ना मन में डाउट। तो सर इसका इनवर्स आपने कैसे निकाल दिया? तो सर सुनिएगा, साइन का इनवर्स निकाला गया, लेकिन कब निकाला गया? एक पर्टिकुलर जगह पर जहां पर sine x one one on two था। इस पूरे के पूरे में sine x one one on two नहीं है बेटा। अब सुनिएगा बेटा, मेन मैटर क्या था सर? जैसे हमने क्वेश्चन लिखा y equal to sine x, तो यहां पर जो ये x की वैल्यू है, ये जो x की वैल्यू है बेटा, इसको हम क्या बोलते हैं? डोमेन। जो ये पूरे sin x की वैल्यू है, इसका मतलब y, हम लोग y को क्या बोलते हैं बेटा? रेंज। बोलो करेक्ट है ना? अपन इसको डोमेन बोलते हैं, इसको रेंज बोलते हैं, ऐसे करके अपन बोल लेते हैं यहां पर बेटा। तो जरा समझना, जब हम इसका इनवर्स निकालते हैं, इसको ट्रांसफर मारते हैं बेटा, तो ट्रांसफर मारने पे क्या होता है? ट्रांसफर ट्रांसफर खेल लिया, तो बेसिकली ये क्या हो गया? x equal to sine inverse y।
जब आप फंक्शन पढ़ने आए तो यहां पर आपको यह चीज ऐसे लिखाई गई कि sir y equal to sine inverse x. इसका मतलब क्या हुआ सर, ये अलटना पलटना, यहां से हमको एक बात दिमाग में आई कि सर जब आपने इसको पलटा था तो डोमेन इधर आ गई, रेंज वहां चली गई। इसका मतलब सर डोमेन और रेंज क्या हो जानी चाहिए, एक्सचेंज। इसका मतलब जो हम लोगों ने नॉर्मल डोमेन रेंज पढ़ी है, पहले जो पढ़ी है, वो क्या हो जानी चाहिए बच्चा, एक्सचेंज हो जानी चाहिए। तो सर लेकिन ये पूरा का पूरा तो वन वन ऑन टू है नहीं, इसका मतलब कुछ ना कुछ लोचा होगा, कुछ ना कुछ लोचा होगा, पूरी की पूरी व्यवस्था इंटरचेंज नहीं हो पाएगी। यानी कि साइन जो है हमको ये देखना पड़ेगा किस पॉइंट पर हमारा जो साइन है वो आखिरकार वन वन ऑन टू हो पाता है। ओके भाई, तो फिर आइए करते हैं जरा इस चीज को शुरू और देखते हैं जरा थोड़े से ग्राफ जी ऐसे डिजाइन बने हुए हैं। बेटा ध्यान से देखना जरा, ये किसका बेटा ग्राफ है, साइन इनवर्स एक्स का। किसका ग्राफ है बेटा ये? ये है साइन इनवर्स एक्स का ग्राफ। तो बेटा साइन इनवर्स एक्स किस पॉइंट पर, भैया कहां हो, ये क्या है, साइन इनवर्स एक्स किस पॉइंट पर वन वन ऑन टू हो रहा है बेटा? तो ये है वो जगह जहां पर साइन क्या है बेटा, वन वन ऑन टू है। क्या है बेटा, ये है वो जगह जहां पर साइन क्या है, वन वन ऑन टू है। इसीलिए साइन इनवर्स एक्स में जब हम केवल और केवल आईटीएफ का ग्राफ पढ़ते हैं बेटा, तो आपको कई किताबों में केवल इतना ही जगह पढ़ाया गया है, केवल इतना ही ग्राफ पढ़ाया गया है, आपको बाकी की बात नहीं बताई गई। अरे सर साइन है, जब ग्राफ घुमाओगे तो पूरा ही घूमेगा, लेकिन कितने पार्ट का डिस्कशन अपने को करना है, तो अपने को डिस्कस करना है केवल ये पार्ट। क्या करना भाई, अपने को डिस्कस करना है केवल ये वाला पार्ट। ऐसे ही सर जब आप कॉस की बात करते हैं सर, तो ये देखो ना सर कॉस क्या हुआ, इस पॉइंट पर वन वन ऑन टू होगा। कॉस क्या है बेटा, इस वाले पॉइंट पे वन वन ऑन टू होगा सर। इसका सर टेन क्या होगा सर, टेन पे ध्यान देना सर, वो क्या होगा भैया, सॉरी टेन कौन, कॉसेक है बेटा, तो कॉसेक कौन होगा बेटा, कॉसेक इस पॉइंट पर वन वन ऑन टू होगा सर। ऐसे ही जब आप सेक की बात करोगे तो सर सेक कहां वन वन ऑन टू होगा सर, सेक इस जगह पर वन वन ऑन टू होगा। मतलब हमारा पूरा का पूरा जो फंक्शन था, पूरा का पूरा जो ग्राफ था, वो पूरा का पूरा ग्राफ वन वन ऑन टू नहीं हो रहा है। कुछ पर्टिकुलर जगह है, छोटी सी जगह है जहां पर वो ग्राफ हमारा वन वन ऑन टू होता है। तो सर साइन की शक्ल देखो जरा, तो सर साइन कितने पार्ट में वन वन ऑन टू बेटा, minus pi by two to pi by two. Sir cos कहां पर है, माइनस पाई बाई टू, अरे कहां सॉरी जीरो से कहां पाई बेटा। उसके बाद में कॉसेक कहां है बेटा, तो कॉसेक है minus pi by two to pi by two. लेकिन यहां पर एक पंगा भी है सर, पंगा क्या है सर, देखो ना ये इस लाइन को कभी टच करेगा ही नहीं, यानी कि इस लाइन को ये टच करेगा ही नहीं। तो सर नहीं टच करेगा तो कहानी क्या बनेगी सर, इसको देखो इसने दोनों को टच किया, तो सर इसके लिए कहानी बन जाती है minus pi by two to pi by two.
साइन के लिए बेटा कहानी क्या बन गई, minus pi by two to pi by two, इतने हिस्से में साइन कैसा है, इनवर्स निकलेगा। सर कॉस के लिए कहानी क्या बन गई बेटा, कॉस के लिए कहानी बन गई जीरो टू पाई, मतलब इतने हिस्से में कॉस कैसा होगा, इनवर्स होगा। सर कॉसेक के लिए कहानी क्या बन गई, सर कॉसेक के लिए कहानी बन गई minus pi by two to pi by two, पूरा ले लिया सर हमने तो, तो कोई अपराध कर दिया हमने कहा हाँ थोड़ा सा अपराध कर दिया, कैसे? अरे सर ये जो लाइन है एक्सिस, एक्स एक्सिस टच तो करेगा नहीं, मतलब नहीं टच करेगा, अरे ठीक है ना, नहीं टच कर रहा, हटा दो उस पॉइंट को। तो कॉसेक किस हिस्से में वन वन ऑन टू होता है बेटा, इस हिस्से में होता है। जब आप सेक की बात करते हैं बेटा तो सेक कितने पार्ट में वन वन ऑन टू होता है बेटा, इतने पार्ट में होता है, लेकिन यहां पर कौन हट रहा है, पाई बाई टू। क्यों हट रहा है? देखो सर पाई बाई टू की लाइन ना ये ग्राफ छुएगा ना ये ग्राफ छुएगा, समझ गए भाई? तो ये जो आपको ये जो डिजाइन्स लिखकर आई, ये डिजाइन्स आखिरकार कैसे बनकर आई, ये डिजाइन्स आखिरकार क्यों लिखकर आई, I hope so आपको ये बात क्लियर हो गई, I hope so ये बात आपको क्लियर हो गई। चलो सर अगला कौन है सर? तो सर अगला है tan inverse x. Sir tan inverse x की बात कर लो सर, जरा ध्यान से देखो बेटा, ये हिस्सा, ये हिस्सा टेन इनवर्स एक्स क्या होगा, इस वाले में वन वन ऑन टू होगा। सर कॉट कहां होगा? सर कॉट जो है बेटा वो इस वाले हिस्से में वन वन ऑन टू होगा। तो सर सारे के सारे पार्ट्स हमें क्लियर हो रहे हैं कि कौन सी चीज आखिरकार कहां पर वन वन ऑन टू हो रही है। ये बात अपन समझ पा रहे कि नहीं समझ पा रहे कि हमारा जो ग्राफ है, हमारा जो ग्राफ है वो कहां पर वन वन ऑन टू आखिरकार हो पा रहा है। तो जब ऐसे ही अपन बात करेंगे टेन इनवर्स एक्स की बेटा, ये क्या है, minus pi by two pi by two, लेकिन ध्यान देना छू नहीं रहा, इसको भी छू नहीं रहा है, इसीलिए जब आप देखते हो किताबों में तो यहां पर ओपन इंटरवल यूटिलाइज किया जाता है क्योंकि वो टच नहीं कर रहा है। सर बगल वाले पे यहां आ जाएगा जीरो टू पाई और ये भी किसमें बेटा, ओपन इंटरवल में। तो सर ये जो कहानियां निकल कर आई, ये कहानियां किस तरीके से रिप्रेजेंट होंगी, तो सर वो रिप्रेजेंटेशन देख लेते हैं जरा कि आखिरकार ये हमारी कहानियां जो हैं वो किस तरीके से रिप्रेजेंट हो रही हैं। ये है बेटा हमारी पुरानी व्यवस्था, ये क्या है बेटा अपनी पुरानी व्यवस्था कि सर साइन एक्स, तो सर साइन की डोमेन क्या थी, आर, रेंज क्या थी, माइनस वन प्लस वन। ऐसे सर कॉस की डोमेन रेंज, सर ऐसे ही हमारे टेन की डोमेन रेंज, ध्यान से देखो बेटा टेन की डोमेन कितनी थी, two n plus one pi by two, range कितनी थी, आर, रियल नंबर। सर ध्यान से देखो, ऐसे सर कॉट की भी, ऐसे ही सर सेक की भी, ए रुक जा भाई, ए पब्लिक इधर, सर ऐसे ही हमारी सेक की भी क्या हुई बेटा, ये रही। सर हमारी कॉसेक की क्या हुई सर, अरे ये रही। अब ध्यान देना जितना भी हमारा रेंज था, जब हमने पलटा, पलटने पर हुआ क्या सर, रेंज देखो minus one one, minus one one, R R R minus minus one two plus one, R minus minus one two plus one. अब सर यहां पर काम की बात समझो जरा, तो जितना भी हम लोगों ने पहले रेंज पढ़ा, जितना भी हम लोगों ने पहले रेंज पढ़ा बेटा, वो रेंज क्या हुआ, वो सारा का सारा रेंज कहां चला गया बेटा, वो सारा का सारा रेंज कहां पलट गया? देखो डोमेन में, देखो जितना भी हमारा रेंज था वो सारा का सारा कहां, इनवर्स आते ही वो सारा का सारा रेंज कहां आ गया, डोमेन में आ गया। सारा का सारा रेंज कहां आ गया बेटा, डोमेन में आ गया। जरा ध्यान से देखो बेटा, यही तो हम लोग पढ़ कर आए थे अभी, यही तो हम लोगों ने पढ़ा था कि सर आखिरकार डोमेन क्या है। तो सर डोमेन कितनी थी अपनी, ये देखो जो पहले जो रेंज हुआ करती थी अब वो क्या हो जाएगी, डोमेन हो जाएगी। और सर ये क्या लिखा हुआ है जी, सर आपने रेंज में क्या चिपका दिया ये, तो ध्यान से देखो बेटा हमने क्या चिपका दिया है बेटा, ये जो बातें लिखी हुई हैं तो बेटा यही वो जगह है कि नहीं जहां पर अपना क्वेश्चन वन वन ऑन टू हुआ करता था। बेटे साइन कहां वन वन ऑन टू था, इस पार्ट में, तो ये क्या बन गई रेंज। कॉस कहां वन वन ऑन टू था, टेन कहां वन वन ऑन टू था, कॉट कहां वन वन ऑन टू था, सेक कहां वन वन ऑन टू था, और कॉसेक कहां वन वन ऑन टू था। मतलब ये जो रेंज वगैरह डिसाइड हुई है, क्यों डिसाइड हुई है, फंक्शन की वजह से। क्यों डिसाइड हुई है बेटा, फंक्शन की वजह से, इनवर्स निकालने की वजह से। क्योंकि इनवर्स किसका निकलेगा, केवल उन फंक्शन का इनवर्स निकाल सकते हैं जो वन वन ऑन टू होंगे, यानी कि बाइजेक्टिव होंगे। तो साहब इतनी बात मेरे हिसाब से समझ में आ गई है सर ये टेबल आखिरकार बनी है तो ऐसे क्यों बना दी गई है, करेक्ट है भाई। चलो सर अब सर ना सुनो ना, कुछ प्रॉपर्टियां होती हैं, ये प्रॉपर्टी याद कैसे करें? आईटीएफ का बहुत बड़ा प्रॉब्लम, मेजर प्रॉब्लम यही है कि सर ये आईटीएफ की प्रॉपर्टियां याद कैसे करें, भाई अपने को तो ना याद होती हैं, ऐसे तो बोलते हैं ना सर अपने को तो ना याद हो रही है यार, अभी बताओ ना कैसे याद करें। तो सर जुगाड़ समझो ना यार, अपन इसको टेंशन नहीं लेने का, सुनो ना मेरी बात, अपन ये बात जानते हैं ना सर कि जो साइन एक्स है वो किसका रिवर्स होता है बेटा, कॉसेक का। क्यों भैया, साइन एक्स किसका रिवर्स होता है भाई, कॉसेक का। तो सर यहां पर देखो ना जरा, अगर अपन इनवर्स निकाल रहे हैं भाई, अपन क्या कर रहे हैं बेटा, इनवर्स निकाल रहे हैं। अभी चाहो तो अपन ऐसे समझ सकते हैं, कभी कभी प्रूविंग पूछ लेता है। तो सर क्या करोगे, लेट y इक्वल टू क्या ले लिया अपन ने, साइन इनवर्स एक्स। क्या ले लिया भाई, y इक्वल टू अपन ने ले लिया sine inverse x, sorry sine inverse x तो y इक्वल टू ले लिया अपन ने साइन एक्स। तो सर इसकी प्रूविंग करने का आओ ना सर ट्रांसफर ट्रांसफर मार लेते हैं जरा। तो सर यहां पर ट्रांसफर मारेंगे तो x की वैल्यू कितनी हो गई बेटा, x की वैल्यू हो जाती है साइन इनवर्स वाई, बोलो ना करेक्ट है, x की वैल्यू कितनी हो जाती है साइन इनवर्स वाई। अच्छा सर अगली बात देखना जरा, सर अगली बात, सर इसी y को अपन ऐसे भी बोल सकते हैं, साइन को क्या लिखेंगे, वन अपॉन कॉसेक एक्स। क्या लिखेंगे भाई, वन अपॉन कॉसेक एक्स, ऐसे बोल सकते हैं ना भाई। आपने कहा हाँ सर बोल सकते हैं। अबे ये क्या हो रहा है, ये क्या है, भूतों का साया <laughs> डरा रहा है ये। आओ इधर आओ। तो y इक्वल टू क्या हुआ बेटा, ये हुआ y equal to one upon cosec x. क्या हुआ बेटा, ये हुआ y equal to one upon cosec x. अब सुनना मेरी बात सर, उल्टा पुल्टा करो तो sir one upon y equal to कितना हुआ, one upon y equal to कितना हुआ बेटा, cosec x. One upon y equal to कितना हुआ, कॉसेक एक्स। सर ट्रांसफर मार ले जरा यहां पर, तो यहां पर x की वैल्यू क्या निकल आई, Cosec one upon y. बोलो ना कितने निकल आई बेटा, कॉसेक वन अपॉन वाई। तो सर ध्यान से देखो, तो साइन इनवर्स वाई किसके इक्वल हुआ, कॉसेक इनवर्स वाई के। ये सब फालतू की बातें समझ में आ गई ना। तो सर मेन इंपॉर्टेंट क्या है, याद कैसे रखें? तो सर साइन एक्स क्या होता है, कॉसेक का उल्टा होता है। सेम टू सेम प्रॉपर्टी यहां आ जाएगी कि sine inverse one by x है बेटा, तो किसके इक्वल होगा, कॉसेक इनवर्स एक्स के। या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि साइन इनवर्स एक्स किसके इक्वल होगा बेटा, तो ये आप कह देना कि सर अरे उल्टे ही तो है दोनों, कर दो एक्स को उल्टा, उल्टे ही तो है दोनों बेटा, क्या तो कर दो, तो कर दो दोनों को उल्टा। तो साइन इनवर्स एक्स किसके इक्वल होगा बेटा, ये होगा cosec inverse one by x के इक्वल। किसके इक्वल बेटा, cosec inverse one by x के इक्वल। क्लियर, ये वाली बात अपने को समझ में आ गई। सर सेम टू सेम देखो जरा, सर कॉस क्या है, सेक का उल्टा, सर देखो ना उल्टा, टेन क्या है, कॉट का उल्टा, देखो ना सर उल्टा हो गया। ओके भाई, चलो ये बातें अपने को समझ में आ गई। सर यहां पे आते हैं जरा, सर अगली वाली प्रॉपर्टी को समझ लेते हैं। देखो ना सर अगली वाली प्रॉपर्टी को समझ लेते हैं। सर ये क्या हुआ, ये आखिरकार क्या इसने बवाल मचा दिया। तो सुनो ना मेरी बात सर, काम की बात कैसे। सर अपन से कहा गया कि सर साइन जो है, हमने ऐसे लिखा, हमने लिखा साइन इनवर्स साइन एक्स, तो आपसे वो स्टाइल मार के बोल दिया गया कि इसकी वैल्यू एक्स होगी। अरे काहे, क्यों, अब एक्स कौन है यहां पर? तो मेरी बात ध्यान दो बेटा, साइन किसके साथ, एक्स किसके साथ में, साइन के साथ में, यानी कि ये एक्स कौन है। तो हमारी समझदारी कहती है कि जो एक्स होगा वो तो कोई ना कोई एंगल होगा। क्या होगा, जो एक्स होगा वो तो कोई ना कोई एंगल होगा। अब यार तुमने साइन का इनवर्स भी देखा हुआ है, इसका मतलब वो जगह बताओ जहां पर क्या था, ये वन वन ऑन टू था, वो जगह बताओ जहां पर ये वन वन ऑन टू था बेटे। तो वन वन ऑन टू कहां पर था बेटा, ये वन वन ऑन टू था minus pi by two, two pi by two. ये कहां पे था, ये था बेटे minus pi by two, two pi by two. तो सर देखो ना, वही उन्होंने बना दी प्रॉपर्टी कि sir sine inverse sine theta की वैल्यू क्या होगी, थीटा होगी। और कब, जब थीटा की value minus pi by two, two pi by two होगी। जब थीटा की वैल्यू क्या होगी बेटा, minus pi by two, two pi by two होगी। तो जितनी भी ये वैल्यू लिखी है बेटा, इन्हीं सबको बेसिकली कहा जाता है प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच। क्या बोलते हैं बेटा, इसी को अपन बोलते हैं प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच। मतलब ये सर क्या हुआ, तो सर मतलब ये है कि अगर आपसे कभी भी प्रिंसिपल वैल्यू के बारे में पूछा गया कि सर इस वाले क्वेश्चन की प्रिंसिपल वैल्यू निकालो, तो आपको जो आंसर देना है वो आंसर इन्हीं के बीच में होना चाहिए। आपको जो आंसर देना है बेटा वो आंसर इन्हीं के बीच में होना चाहिए। करेक्ट है भाई? तो सर सुनिएगा जरा, ऐसे ही कॉस, तो सर कॉस कहां पर जीरो टू पाई, टेन कहां पर minus pi by two to pi by two, sir cosec कहां पर, सर कॉसेक कहां पर minus pi by two, two pi by two, और इसमें से जीरो नहीं होगा, जीरो को हटा दिया। सर सेक कहां पर जीरो टू पाई, इसमें से कौन पाई बाई टू नहीं होगा। सर कॉट कहां, जीरो से लेकर पाई तक। सर अब इनको याद कराते हैं जरा, सुनो ना मेरी बात, याद कैसे रखोगे सर, सुनिएगा जरा, याद कैसे रखेंगे। दो चीजें नोटिस करना, अपना जो साइन है अपना जो कॉसेक है और अपना जो टेन है, जब जब आपको वैल्यू निकालनी होगी, प्रिंसिपल वैल्यू निकालनी होगी, तो जो ये डिजाइन मैंने बनाए हैं इन डिजाइन से ही आपकी सारी की सारी चीजें बिल्कुल क्लियर रहेंगी। सर ये तीन हमेशा एक साथ चल रहे हैं जोड़ी में, मतलब समझ रहे हो, इन तीनों ने कर लिया है टीम अप। बचे कौन? तो सर बच गया कॉस, बच गया सेक और बच गया कॉट। तो इन लोगों ने अपना टीम बना दिया। तो मतलब ये छह प्लेयर थे। अरे गली मैच खेले, गली मैच खेलते हो जाके, जब टीम कब मिलती है छह लोग में, अब पांच छह लोग इकट्ठा हुए, मैच तो खेलना ही है गुरु हमको, तो क्या करेंगे फिर हम लोग, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, छोटा छोटा टीम बना दिए। तो सर क्या हुआ, अपन इसमें छोटा छोटा बना दिए टीम। सर टीम क्या बन गई अपनी, सर टीम ऐसे बन गई इनवर्स इनवर्स कर कुरा के। हमने कहा आओ ना सर देखते हैं सर। तो सर साइन है, कॉसेक है, टेन है, इनके आंसर हमेशा कहां होंगे, तो इनके आंसर बेटा हमेशा इस ब्लॉक में होंगे। नोटिस करो, इनके आंसर क्या होंगे, हमेशा से इस ब्लॉक में होंगे। क्यों सर, साइन, कॉसेक और tan, sir minus pi by two to pi by two follow कर रहे थे ना, कुछ ना कुछ इधर उधर करके फॉलो तो कर रहे थे ना बेटा। तो इसका मतलब जब आप इनके आंसर दोगे तो फर्स्ट और फोर्थ क्वाड्रेंट से आंसर कहां से दोगे, फर्स्ट और फोर्थ क्वाड्रेंट से। सर इनके आंसर कहां से देंगे सर, तो इनके आंसर देंगे हम लोग जीरो टू पाई, मतलब फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट से। इनके आंसर कहां से देंगे बेटा हम लोग, तो इनके आंसर देंगे हम लोग फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट से। तो सर इन तीनों के आंसर कहां से निकलेंगे, फर्स्ट और फोर्थ से। इन तीनों के आंसर कहां से निकलेंगे, फर्स्ट और सेकंड से। एक क्वेश्चन समझते हैं, लाइक मैंने कहा आपसे, हमने कहा sine inverse one by two solve करिए। हमने कहा sir sine inverse one by two, जरा इसको सॉल्व करिए बेटा। तो सर अब वन बाई टू आपको लाना है, कहां से लाओगे, वन बाई टू अपने को लाना है, अरे कहां से लाओगे यार। तो सुनो ना बेटा, वन बाई टू कैसी वैल्यू है, प्लस की। तो सर प्लस मतलब, तो सर साइन में प्लस कहां होता है, सर साइन तो ये है ना, साइन में प्लस कहां होता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। कहां प्लस होता है बेटा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तो सर वन बाई टू कौन सी वैल्यू, सर फर्स्ट क्वाड्रेंट। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या ले ली हमने, pi by six. Sir property लगा दी। अब देखो, अब ध्यान से देखना, हमने पाई बाई सिक्स लिया तो पाई बाई सिक्स हमारी उस रेंज के अंदर है कि नहीं, minus pi by two to pi by two के बीच में है कि नहीं। तो आप उसको याद करने में कई बार भूल जाते हैं हम लोग। तो जुगाड़ क्या हो गया, आप ये वाले बॉक्सेस याद रखें, इसी से आपके सारे काम हो जाने बेटा। तो सर आंसर क्या दे देंगे अपन, पाई बाई सिक्स। आंसर क्या दे देंगे अपन, पाई बाई सिक्स। सर दूसरी चीज, एक और एग्जांपल देखें क्या, आओ ना सुनो ना। हमने कहा एक काम करो यार जरा, हमने कहा यार जरा काम करो, साइन इनवर्स माइनस का रूट थ्री बाई टू, जरा इसकी वैल्यू बताओ। हमने कहा जरा साइन इनवर्स माइनस का रूट थ्री बाई टू, इसकी वैल्यू बताओ। अब मैं वैल्यू पूछूं, कुछ भी पूछूं, आपको बतानी कौन सी है, प्रिंसिपल वैल्यू। कौन सी बेटा, प्रिंसिपल वैल्यू।
तो सर अब कौन सा आया? नेगेटिव। तो नेगेटिव कहां मिलेगा? फोर्थ में। भाई साइन का आंसर इसी के बीच में आने, तो सर पहले में तो नेगेटिव मिलना नहीं है, कहां मिलेगा? फोर्थ में। कहां मिलेगा बेटा? फोर्थ में। सिंपल सी बात। तो सर साइन इनवर्स क्या कर लो सर, सिंपली साइन इनवर्स। अब यहां पर दो चीजें हैं, आइदर आप प्रॉपर्टी यूज कर सकते हो, आइदर क्या बेटा प्रॉपर्टी यूज कर सकते हो। सर कौन सी प्रॉपर्टी? कि sir sine inverse minus x की वैल्यू होती है माइनस साइन इनवर्स एक्स। आप क्या कर सकते हो बेटा, प्रॉपर्टी यूज कर सकते हो। आइदर आप प्रॉपर्टी यूज कर लो बेटा कि सर साइन इनवर्स माइनस का रूट थ्री बाई टू था, तो इसको अपन लोग माइनस में sine inverse root three by two बोल सकते हैं। अब तो सिंपल हो गया भाई, रूट थ्री बाई टू कब होगा? तो sir sine inverse root three by two कब होता है बेटा? साइन सिक्सटी की वैल्यू होती है बेटा, तो साइन पाई बाई थ्री बेटा। Property utilise sir pi by three अपने रेंज के बीच में ही है, माइनस बाहर लगा हुआ, ये आ गया पाई बाई थ्री, अपन ने ऐसे आंसर निकाल लिया। तो भाई समझ गया ना, अपन चाहे तो प्रॉपर्टी लगा सकते हैं। आईटीएफ को समझने का सबसे बेहतरीन तरीका है, ये देखो टीम अप किसका है, साइन का, कॉसेक का और टेन का टीम अप है, कॉस का, सेक का और कॉट का टीम अप है। आप इन टीम अप को पकड़ के रखिए, आपके सारे के सारे आंसर्स निकलते रहेंगे। अब सर यहां पर आओ, कॉस में एग्जांपल देख लेते हैं सर। तो सर अपने को निकालना कौन है, कॉस इनवर्स। लाइक मैंने दे दिया आपको कि चलो sir cos inverse one by two की वैल्यू बताओ। सर सिंपल क्वेश्चन है, कैसे सर? प्लस की वैल्यू दी गई है यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट से आंसर आएगा। तो बस इतना देख लो कि कॉस में वन बाई टू कब होता है बेटा, तो कॉस में वन बाई टू होता है सिक्सटी डिग्री पर, यानी कि पाई बाई थ्री पर। प्रॉपर्टी अब देखो यार, जो वैल्यू पाई बाई थ्री है वो जीरो टू पाई के बीच में है, यानी कि ये आंसर हो गया, यानी कि क्या हो गया बेटा, ये आंसर हो गया। सर बगल में हमने कहा कि सर एक काम करो जरा, कॉस इनवर्स इसकी वैल्यू निकालो। हमने कहा सर कॉस इनवर्स माइनस का वन बाई रूट टू, जरा इसकी वैल्यू निकालो बेटा। कैसे निकालेंगे अपन? तो अपन वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे, वेरी सिंपल सर, इसकी प्रॉपर्टी क्या है? सर इसकी प्रॉपर्टी है कि अगर आपको कॉस इनवर्स माइनस एक्स दिया गया है, प्रॉपर्टी आगे लिखी हुई है, परेशान नहीं होना, सारी के सारी लिखी हुई है बेटा। तो ये क्या होता है, ये होता है pi minus cos inverse x. क्या होता है बेटा, ये होता है pi minus cos inverse x. तो सर सुनो ना मेरी बात, इसको कर लो पाई माइनस में cos inverse one by root two. अभी तो अपन समझते हैं सर पाई माइनस, सर ध्यान से देना, कॉस में वन बाई रूट टू कब होता है बेटा, तो कॉस में वन बाई रूट टू होता है फोर्टी फाइव डिग्री, यानी कि पाई बाई फोर पे। सर यहां प्रॉपर्टी यूटिलाइज होगी तो पाई माइनस क्या बनेगा, pi by four. Solve out कर लेंगे तो आपका आंसर कितना निकल आएगा, three pi by four. Notice करना three by five four, sorry three pi by four कहां पड़ रहा है, सेकंड क्वाड्रेंट में। तो भाई ये है क्वेश्चन को समझने के रास्ते। अब सर ध्यान से देखो, टीम अप किसका था, इन तीनों का। तो सर इसकी प्रॉपर्टी कैसे लिखी है मैंने, इस तरीके से, यानी कि ये प्रॉपर्टी साइन में भी काम करेगी, कॉसेक में भी काम करेगी, टेन में भी काम करेगी। सर कॉस में क्या लिख दिया मैंने, pi minus cos inverse x. इसका मतलब ये वाली प्रॉपर्टी बेटा किसमें किसमें काम करेगी, कॉस में काम करेगी, कॉट में काम करेगी और काम करेगी सेक में। समझे भाई? तो ये होता है बहुत इजीएस्ट तरीका चीजों को आराम से समझ लेने का, उनको याद कर लेने का। सर ये डिजाइन याद रखना, डब्बा याद रखना कि सर कैसे आंसर अपने को देने हैं। चलो सर तो साहब इसके बाद में सर देखो ना, ये अपन ने पढ़ ही लिया कि सर साइन इनवर्स था अभी पहले, इस बार क्या हुआ सर, इस बार इन्होंने साइन कर दिया, साइन इनवर्स एक्स कर दिया। अरे सर हम तो जानते हैं कि सर एक्स कितनी है, अब यहां पर जो एक्स आया वो इनवर्स के साथ में है, मतलब वो होगा कोई नॉर्मल वैल्यू। क्या होगा, वो होगी कोई नॉर्मल वैल्यू, एंगुलर वैल्यू तो होने से रही, वो क्या होगी, कोई ना कोई नॉर्मल वैल्यू। तो सर साइन की लिमिट कहां से कहां तक है सर, तो सर साइन की लिमिट कहां से कहां तक है, अरे यार वो तो माइनस वन से प्लस वन थी, इसका मतलब जो एक्स है वो कितना होगा, माइनस वन से प्लस वन होगा। ऐसी कॉस की लिमिट माइनस वन से one, tan infinite minus infinite से plus infinite, cot minus infinite से प्लस इन्फाइनाइट। सर कॉसेक में क्या था, तो सर कॉसेक में हम लोग ये भी पढ़कर आ चुके हैं, r minus minus one to plus one, या फिर ये, दोनों ही वैलिड हैं, दोनों ही बातें बिल्कुल करेक्ट है बेटा। ठीक है भाई, चलिए अब सर बताइए जरा, ये प्रॉपर्टी अभी हम लोगों ने पढ़ी, ध्यान से देखना बेटा, साइन इनवर्स एक्स माइनस में, टेन इनवर्स एक्स माइनस में, इसके बाद कॉसेक इनवर्स एक्स देखो ना माइनस में चल रहा है अभी, देखो ना सारे के सारे सेम चल रहे बेटा, इसमें कोई लफड़ा नहीं आ रहा, कोई पंगेबाजी नहीं हो रही। सर अगला देखना, कॉस में पाई माइनस, सेक में पाई माइनस, सर कॉट में पाई माइनस। तो प्रॉपर्टी को यूटिलाइज करना समझ में आया, प्रॉपर्टी को यूज करना समझ में आया, रिकॉल हो गया कि नहीं हो गया इतनी देर में कि सर वो तीन का टीम एक तरफ और ये तीन का टीम एक तरफ, अपने को टीमिंग समझनी और कुछ नहीं करना भाई इसमें, क्योंकि टीम समझ समझ के अपन क्या करने वाले हैं बेटा, इसके आंसर निकालने वाले हैं। सर और भी कोई क्वेश्चन इसमें आता है? यस। तो प्रिंसिपल वैल्यू को लेकर दो कैटेगरी के क्वेश्चन आते हैं। सर एक क्वेश्चन और, अभी जो पीछे प्रॉपर्टी पढ़ी हम लोगों ने, लाइक हमने कह दिया साइन इनवर्स, मान लो हमने कह दिया कि sir sine inverse sine four pi by three, हमने क्वेश्चन ऐसे कहा, हमने कहा चलो आंसर निकालो। तो सर अपन तो सीख कर आए थे सर साइन साइन डिजोल्व हो जाएगा, जो बचेगा वो आंसर होगा। तो अब किसी किसी ने क्या किया, इसी का आंसर लिख दिया फोर पाई बाई थ्री, और ये क्या हो गया, गलत। क्यों गलत हो गया? क्योंकि सर साइन का आंसर कहां से आना था, ध्यान से देखो, साइन का आंसर कहां से आना था बेटा, इस वाले जोन से आना था, तुमने कहां पहुंचा दिया बेटा, अबे फोर पाई बाई थ्री है टू फोर्टी डिग्री, यानी कि तुम तो थर्ड में पहुंचा दिए, तो वहां तो अपने को आना ही नहीं है। तो अपन अब क्या करें, अब सर इसको कैसे करें? इस क्वेश्चन को लेकर बच्चों के दिमाग में कई बार कंफ्यूजन हो जाता है कि सर इसको मैनेज कैसे करें। क्यों? क्योंकि कभी-कभी ये चलता है पाई प्लस करके, कभी चलता है पाई माइनस करके, कभी चलता है टू पाई माइनस करके। तो दिमाग में कई बार ये बातें नहीं आ पाती कि सर कब पाई माइनस करें, कब पाई प्लस करें, कब टू पाई माइनस करें, हम जान ही नहीं पा रहे। इसी चक्कर में आईटीएफ में बैंड बजी हुई है हमारी। तो भाई सुनिए ना, उसका जुगाड़ बताता हूं। सर अंदर क्या लिखा हुआ है, कॉस फोर पाई बाई थ्री। तो लोकल लैंग्वेज क्या हो गई सर, लोकल लैंग्वेज हो गई कि ये है, सॉरी कॉस नहीं साइन था। सर लोकल लैंग्वेज क्या हो गई कि ये हमारा साइन 240 डिग्री रखा हुआ है। क्या है भाई, ये हमारा साइन 240 डिग्री रखा हुआ है। अब मुझे आप बताओ, बस जरा सा थोड़ा सा बस इतना सा सोच के बता दो मुझे थोड़ा सा बस, कि बेटा इसकी वैल्यू निकालना अपने को आता है कि नहीं आता है? इसकी वैल्यू अपने को निकालना आता है कि नहीं आता है? तो अगर आप पाई माइनस के चक्कर में नहीं जा पा रहे हो तो क्या करो, जो भी अंदर लिखा है उसकी वैल्यू निकाल लो। कैसे निकालोगे सर? तो ये तो यार आता होगा ना, इलेवेंथ में दबा के प्रैक्टिस किया होगा कि सर इसको ब्रेक कर लो तो 180 प्लस सिक्सटी, अरे 180 प्लस 60 तभी तो आएगा ना 240, 90, 180, 360, 270 के अकॉर्डिंग अपन इसको चेंज करते बेटा। तो सर साइन 180 प्लस थीटा कितना होता है बेटा? ये होता है माइनस साइन थीटा। कितना होता है बेटा? ये होता है माइनस साइन थीटा। अरे सर तो साइन 60 की वैल्यू माइनस का रूट थ्री बाई टू, बोलो ना साइन 60 की वैल्यू कितनी हुई? माइनस का रूट थ्री बाई टू। तो आप ये भी कर सकते थे, आप यहां पर डायरेक्ट ही लिख देते कि sine inverse minus root three by two. क्या कर देते आप, यहां पर डायरेक्ट ही लिख देते sine inverse minus root three by two. अब बताओ, अब तो क्वेश्चन आपके लिए पुराना हो गया कि नहीं हो गया? अब तो क्वेश्चन हमारे लिए पुराना हो गया कि नहीं हो गया? सर प्रॉपर्टी लगा दी यहां पर, तो सर साइन इनवर्स कितना हुआ? ये हो गया ऐसे रूट थ्री बाई टू। अभी तो अपन इस बात को जान चुके हैं, बेहतर तरीके से जान चुके हैं कि sir pi by sorry root three by two बोले तो pi by three, sine sine आपस में डिजॉल्व हो गए, तो आपका जो करेक्ट आंसर है वो कितना हो गया? तो इस वाले क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर कितना हुआ? पाई बाई थ्री। तो इस वाले क्वेश्चन के, सॉरी माइनस भी तो है, तो इस वाले क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर कितना हुआ? माइनस पाई बाई थ्री। तो भैया बात समझ गए? तो अगर आपको लगता है कि सर अपन ये वाली चीज बहुत टफ हो रही है, अपन इसको नहीं जान पा रहे हैं कि सर इसको कैसे किया जाए, तो सर जानने का तरीका क्या है? सर आप क्या करो, सर जानने का तरीका क्या है, आप क्या करो, इसमें कुछ नहीं करो बेटा, सिंपली उसके साइड में जाके वैल्यू निकाल लो, अपने को आंसर मिल जाएगा। ठीक है भाई। अब बाकी कई बार इसको ऐसे सॉल्व किया जाता है। अब जो लोग कंफ्यूज होते हैं बेटा वो कंफ्यूज यहां हो जाते हैं बेटा। हमने लिख दिया sine pi plus pi by three, अब बस यहीं के बाद दुनिया को पता नहीं चल रहा है कि ये मास्टर आखिरकार कर क्या रहा है, समझ रहे हो भाई? तो बस इसी चीज से बचने के लिए हमने क्या किया, जो भी आपको अंदर दिया गया हो, नहीं याद आ रहा हो, नहीं समझ में आ रहा हो, तो साइड में जाके क्या करोगे, उसकी वैल्यू निकाल लोगे, वैल्यू निकाल कर रख दो, पुराना क्वेश्चन सॉल्व कर लो। तो ये है बेटा प्रिंसिपल वैल्यू को ऐसे सॉल्व करने का तरीका। इस तरीके से हम लोग प्रिंसिपल वैल्यू को बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं बेटा। चलो सर अगली बात पे आते हैं। सर अगली बात क्या है? सर नेक्स्ट प्रॉपर्टी में आता है। सर ये तो यार पाई बाई टू करके दे दिया, ये पता नहीं क्या चीज दे दी इन्होंने। इन्होंने कहा sine inverse x plus cos inverse x equal to pi by two. अबे ये क्या चीज है? तो सर सुनो ना, अगर इसको मान लो इसी को ट्रांसफर करते तो ये ट्रांसफर करने पर ऐसी तो होता कि sine inverse x equal to pi by two minus में कॉस इनवर्स एक्स। तो सर 90 का खेल हो रहा है यहाँ पे, किसका बेटा? 90 का खेल हो रहा है। मुझे बताना, हम लोगों को ये वाली बात है तो क्लियर है ना बेटा कि साइन 90 माइनस थीटा की वैल्यू कितनी होती है बेटा? Cos theta. ये तो क्लियर है ना अपने को। मतलब 90 के रिस्पेक्ट में चीजें चेंज होती हैं। किसमें किसमें चेंज होती है? साइन किसमें चेंज होता है? कॉस में। 90 के रिस्पेक्ट में चीजें चेंज होती हैं। साइन किसमें चेंज होता है? कॉस में। कॉस किसमें? साइन में। तो भैया प्रॉपर्टी याद कर लोगे, कि साइन और कॉस को देखेंगे तो अपन ऐड करने पर कितना आएगा, पाई बाई टू। ऐसे ही टेन किसमें चेंज होता है, कॉट में, तो टेन और कॉट इक्वल टू कितना हुआ, पाई बाई टू। ऐसे ही सेक किसमें चेंज होता है बेटा, कॉसेक में, तो सेक और कॉसेक कितना हुआ, पाई बाई टू। क्लियर है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है, सुनिएगा इससे क्वेश्चन कैसे कैसे बनते हैं, कभी कभी कैसे बनते हैं। आपको एक क्वेश्चन लिखा गया कि sine inverse x plus sine inverse y equal to दिया गया टू पाई बाई थ्री। तो अब आपसे मान लो कह दे कि पता करो, ढूंढ के लाओ कि cos inverse x plus cos inverse y की वैल्यू क्या होगी। ऐसे क्वेश्चन पूछ लिया आपसे कि अगर आपको दिया है कि sine inverse x plus sine inverse y equal to two pi by three, तो बताइए cos inverse x plus cos inverse y की वैल्यू क्या होगी। साहब क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, इसको इक्वेशन नंबर वन ले लेंगे और जो पूछा गया है बेटा उसको अपन लोग इक्वेशन नंबर टू ले लेंगे। अब सर इक्वल टू हमको पता बता कुछ है नहीं है, तो कोई ना कोई वैल्यू कंसीडर कर लेंगे। माना let the value of cos inverse x plus cos inverse y equal to a। अबे कॉस था ना ये तो, यही तो पूछा था, हाँ इक्वल टू ए। सर मान लिए, अब क्या करेंगे सर, सर दूसरा इक्वेशन हो गया, ऐड कर दो। तो सर जब हम ऐड करेंगे इसको, सर जब हम ऐड करेंगे इन दोनों को शकल देखो, इन दोनों की शकल देखो बेटा जरा, तो हम तो यार ये प्रॉपर्टी पढ़कर आए थे कि sine inverse plus cos inverse equal to कितना, pi by two plus cos, sorry फिर से देखो वही बना, sine inverse y plus cos inverse y, value same है, यानी कि ये भी वैल्यू कितनी, pi by two. Sir equal में आ जाओ, ये कितना है बेटा, ये है two pi by three plus a. हो गया भैया, अपने को ए चाहिए ना, ए ए ए क्या निकालना है, ए। सर अब सुनो ना, इसके बाद आप चाहो तो वही पुराना घिसा पिटा राग एलसीएम ऐड करेंगे, pi equal to two pi by three plus a, तो ए का वैल्यू कितना, pi minus two pi by three. तो सर एलसीएम लेके सॉल्व कर लेंगे, तो सर ए का वैल्यू कितना आ जाएगा, that is pi by three. ये हो गया प्रॉपर मेहनती बन के काम करने का। कैसा बेटा, मेहनती बन के काम करने का। लेकिन हम लोग थोड़ा सा आलसी किस्म के लोग होते हैं, मैथ वाले थोड़ा सा आलसी किस्म के होते हैं। कैसे, वो कहते हैं इतना मेहनत कौन करता है रे, थोड़ा सा बचाते हैं मेहनत। तो सर दिमाग लगाइएगा, ये भी 90 है, अब ये भी 90 है, तो 90 और 90 कितना, 180। सर यहां पर ये कितना है सर, 120 प्लस ए। अब बताओ ना, सॉल्व करना आसान हो गया। 120, 180 में से 120 घटेगा, 60 आएगा, और 60 कितना होता है, पाई बाई थ्री। तो अपन आंसर तक जल्दी पहुंच जाएंगे ना, अपन इस आंसर तक बहुत जल्दी पहुंच जाएंगे ना, बहुत आसानी से इस आंसर की तरफ पहुंच सकते हैं ना बेटा। क्लियरिटी मिल गया कि नहीं मिल गया सर, क्वेश्चन कैसे करने का है सर, क्लियरिटी मिल गया कि नहीं मिल गया, क्वेश्चन कैसे करने का है। अब सर यहां पर कुछ प्रॉपर्टी 10 लिखी हुई है, एक प्रॉपर्टी कहां गई, चलो नहीं आई कोई बात नहीं। सर लिखते हैं जरा इसको अपन। आपने कुछ प्रॉपर्टी पढ़ी होगी ऐसे भी कि सर एक प्रॉपर्टी होती है हमारे पास में sine inverse x plus sine inverse y अब इक्वल टू में भी कुछ होता है, हमको पता नहीं क्या होता है, याद ही नहीं आ रहा है। तो सर कैसे याद करेंगे इस प्रॉपर्टी को, अपन कैसे याद करेंगे इस प्रॉपर्टी को, अपन कैसे समझेंगे? सर सुनो मेरी बात तरफ। तो अपने को साइड में इधर कोने पे आते हैं, अपने को एक फॉर्मूला याद होगा, बहुत भयानक लेवल पे याद होगा, साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला कितना होता है बेटा? ये ये होता है sine A cos B plus cos A sine B, correct है ना भाई? यानी कि जब आप साइन ए प्लस बी के फॉर्मूले की बात करते हो तो sine A cos B cos A sine B ऐसे चलता है। अरे भैया चुड़ैल का वास हो गया क्या इसमें आज? भूत तो नहीं होगा, चुड़ैल ही होगी कोई ना कोई। तो भाई सुनो ना, ये यार ऐसे होता ना, अपन ऐसे करते हैं उसको। अब सर यहां पर इसका क्या मतलब है यार? सर पैटर्न मैच करो। सर ये जितने भी इनवर्स के फॉर्मूले बने हुए हैं वो सारे के सारे हमारे नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्री से ही बने हुए हैं। क्या है बेटा? वो सारे के सारे बच्चे हमारे फॉर्मूले नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्री से ही बने हुए हैं। तो सर हम भी बनाते हैं। तो सर पहले का साइन इनवर्स, ठीक है ना, पहले साइन ए मतलब नो चेंज, साइन साइन में ही रहेगा यानी कि एक्स ही रहेगा। अगली बार कॉस में चेंज हुआ, मतलब ये वाली पार्टी किसमें, कॉस में चेंज होगी। तो साइन इनवर्स वाई को जब अपन कॉस में चेंज करते हैं बेटा तो ये आता है one minus y square root में, प्लस में प्लस ही आता है सर, आने दो प्लस। अगली बार क्या हुआ सर? अगली बार कॉस ए साइन बी है, मतलब पहले वाले को कॉस में दूसरे वाले को साइन में, मतलब ये साइन में था साइन में ही रहेगा, ये वाली पार्टी कॉस में जाएगी बेटा, तो ये हो गई वन माइनस का एक्स स्क्वायर। कितनी होगी बेटा? ये हो गई वन माइनस एक्स स्क्वायर। लो ना सर, बन गई sine inverse x plus sine inverse y की प्रॉपर्टी। क्यों भैया बन गई ना sine inverse x plus sine inverse y की प्रॉपर्टी, बन गया, हो गया, समझे ना भाई? ऐसे प्रॉपर्टियां याद कर ली जाती हैं। तो साहब जब आपको प्लस दिया गया है तो यानी कि बीच में प्लस होगा, और जब यहां माइनस दिया होगा इसका मतलब बीच में क्या होगा, माइनस होगा। सिंपल सी बात है। अगली बार सर एक और देख लें जरा, ये वाली भी, क्यों बेटा एक और देख ले सर, ये वाली भी। तो sir cos inverse x plus cos inverse y. अब इसको देखकर याद ज्यादा करने की जरूरत नहीं है, अपन जुगाड़ से कर सकते हैं। तो सर अपने को तो आता है कि sir cos A plus B कितना होता है, तो सर ये होता है basically cos A cos B, अब प्लस वाले में आता है माइनस, ये होता है साइन ए साइन बी। क्यों भाई ऐसे ही होता है ना प्रॉपर्टी, तो फॉर्मूला यही तो है। अब इधर आओ सर, कॉस का फॉर्मूला है, यानी कि कॉस तो अपन चला रहे हैं। सर पहले कहानी क्या बनी, ए प्लस बी वाले में कॉस ए कॉस बी, मतलब ये भी कॉस में रहेगा ये भी कॉस में रहेगा, दैट मींस नो चेंजेस। दूसरा प्लस वाला फॉर्मूला है, जब प्लस वाला होता है तो माइनस आता है, तो सर प्लस वाले में क्या आ गया, माइनस। अगली बार क्या हुआ, साइन ए साइन बी, मतलब ये भी साइन में चेंज होगा ये भी साइन में चेंज होगा। इसको साइन में चेंज करेंगे तो रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर, इसको साइन में चेंज करेंगे तो रूट में वन माइनस वाई स्क्वायर। लो ना सर, बन गई प्रॉपर्टी आपकी। अरे सुनो ना, बन गई प्रॉपर्टी। तो रिकॉल करना समझ में आ गया, याद कैसे रखेंगे समझ में आ गया। दूसरी चीज सर, जब फॉर्मूला प्लस का होता है तो क्या आता है, माइनस, जब प्लस का होता है तो क्या आता है, माइनस। इसका मतलब जब माइनस का होगा तो क्या आएगा, प्लस। इसका मतलब जब माइनस का होगा तो क्या आएगा, प्लस। हो गया।
अभी प्रॉपर्टी को रिकॉल करना समझ में आया कि नहीं आया? एक और समझ लेते हैं सर, एक और समझ लेते हैं। आ, हम लोगों ने यह भी पढ़ा होगा, इधर किनारे पर समझाते हैं बेटा, हम लोगों ने यह भी पढ़ा होगा बेटा, साइन टू ए का फॉर्मूला पढ़ा होगा। ये कितना होता है? ये बेसिकली होता है two sine A into cos A. बोलो करेक्ट है ना? तो अगर अपने को याद करना है टू साइन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला, तो सर कैसे याद करेंगे सर? पहले तो टू, तो पहले तो साइन वाला है तो साइन तो रखी दो, पहले कौन है बेटा? टू, तो टू तो आएगा ही। फिर कौन है? साइन है, मतलब साइन वाली चीज साइन में ही रहेगी एक्स। फिर कौन है बेटा? कॉस, मतलब ये वाली चीज किसमें चेंज होगी? कॉस में। तो सर साइन को कॉस में चेंज करेंगे तो क्या लिखेंगे? रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर। क्या लिखेंगे? रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर। लो ना सर, टू साइन इनवर्स एक्स की प्रॉपर्टी बन गई। क्या बन गई? टू साइन इनवर्स एक्स की प्रॉपर्टी। सर एक और बना ले, टू कॉस इनवर्स एक्स की प्रॉपर्टी। सर एक और बना ले, टू कॉस इनवर्स एक्स की प्रॉपर्टी। सर ये क्या होगा? तो सर अब कॉस टू बोला है हमने, इसका मतलब अपन किसकी फॉर्मूले की चर्चा करेंगे? कॉस टू ए की। सर इसका एक वैल्यू कितना होता है? वो होता है two cos square A minus one. बोलो ना क्या होता है? Two cos square A minus one. That means cos वाली चीज है, कॉस में रख दो। तो सर पहले तो टू आया, फिर स्क्वायर हो गया, अबे तो कॉस वाली चीज कॉस में ही है, कर दो स्क्वायर एक्स का, और फिर कितना है? माइनस वन। लो ना sir, two cos inverse x का फॉर्मूला बन गया। तो भाई बात समझ गया कि नहीं समझ गया? सर रिकॉल कैसे करते हैं? ये वाले तुम लोग रटा है, पूरा साल लगाया रटने में, बहुत मेहनत से रटा है तुम लोगों ने, तो ये मेहनत क्यों कर रहे हो? इसमें जुगाड़ लगा लो ना। ये क्यों मेहनत कर रहे हो बेटा? जुगाड़ लगा लो ना इसमें, तो जुगाड़ से काम हो जाएगा। सर अगली बात, सर अगली बात, अगली बात, अगली बात समझते हैं कि सर ये tan inverse x plus tan inverse y equal to देखो ऐसे लिखा हुआ है। अबे tan inverse x plus tan inverse y equal to ऐसे लिखा हुआ है, सर ये कहां से बन गया? तो अब बुद्धि खुल चुकी होगी अब तक इतनी देर में। अगर बुद्धि खुल चुकी है अपने आप समझ गए सर। अपने को तो सर ये आता था टेन ए प्लस बी, ये कितना होता था? ये होता था basically tan A plus tan B upon में one minus tan A tan B. बोलो करेक्ट है ना? मतलब पहले तो टेन वाली चीज टेन में ही रहेगी, चेंज नहीं हो रही है। तो सर देखो ना, tan inverse x plus tan inverse y, तो sir tan A plus tan B, तो देखो ना sir x plus y one minus tan A tan B, तो वन माइनस एक्स वाई, क्यों? अबे चेंज तो कर नहीं रहे हो, तो टेन वाले में क्यों इधर उधर जाएंगे अपन? टेन वाली चीज कहां है बेटा? टेन में ही है सर। प्लस वाले में प्लस, माइनस वाले में माइनस, करेक्ट है भाई? प्लस वाले में प्लस और माइनस वाले में माइनस, ये हो गया। अब दूसरा एक और सुनो सर, आपने ये सुना है ना साइन टू ए का फॉर्मूला कितना होता है? अरे सर आपने सुना है ना साइन टू ए का फॉर्मूला कितना होता है? तो सर ये फॉर्मूला होता है बेसिकली, एक फॉर्मूला ये भी तो होता है two tan A upon one plus tan square A. इसके बाद सर हम लोगों ने कॉस टू ए भी सुना है, सर कॉस टू ए कितना होता है? ये था basically one minus tan square A upon one plus tan square A.
इसके बाद हम लोगों ने टेन टू ए का फॉर्मूला भी सुन रखा होगा। सर ये कितना होता है? ये होता है basically two tan A upon one minus tan square A, correct है? अब दिमाग लगाओ सर, देखो इधर टू टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला साइन के टर्म में, साइन के टर्म में, तो साइन वाला फॉर्मेट क्या था? Two tan A upon one plus tan square A. Sir tan है टेन में ही रहेगा, यानी कि two x upon one plus x square कितना बना? ये बना बेटे two x upon one plus x square. कितना बन गया भाई? Two x upon two x upon one plus x square, same pattern. Sir अगली बार सर कॉस के टर्म में, मतलब कॉस वाले को देखो सर, कहां गया कॉस वाला देखो सर, तो one minus tan square A upon one plus tan square A, तो टेन चेंज होने से रहा, तो one minus x square upon one plus x square. Sir अगली बार टेन का फॉर्मूला टेन में ही, तो two tan inverse x equal to बेटा टेन का फॉर्मूला टेन में आता है तो two tan A upon one minus tan square है, तो two x upon one minus x square है। अभी आपको ये प्रॉपर्टियां समझ में आई कि नहीं आई कि सर आखिरकार ये प्रॉपर्टियां हम कैसे कर लेते हैं, ये प्रॉपर्टी अपने को कैसे जल्दी से याद हो चुकी हैं, क्या मेहनत करके हम इन प्रॉपर्टियों को फटाफट से रिकॉल कर चुके हैं। अब दूसरी चीज सर, इसके बाद में एक बात और समझ लो सर, एक बात और समझ लेते हैं सर, वो बात कौन सी है सर? बात यह है कि हम चाहते हैं बेसिकली कि साइन इनवर्स एक्स को चेंज किया जाए। अभी हम बोले थे ना बार बार साइन इसमें चेंज होता है तो ये हो जाता है, इसमें चेंज होता है ये हो जाता है, तो सर अपने को तो नहीं याद है कौन किसमें चेंज होता है। क्यों सर? टोटल छह लोग हैं, सुनो ना मेरी बात, कितने लोग हैं? छह लोग हैं टोटल बेटा। जब यार छह लोग हैं सर, सब लोग पांच पांच में चेंज होंगे। अरे साइन किसमें चेंज होगा? कॉस में, टेन में, सेक में, कॉसेक में, कॉट में, पांच लोगों में। ऐसी कॉस भी चेंज होगा, फिर टेन भी चेंज होगा, सेक भी चेंज होगा, कॉसेक भी चेंज होगा, कॉट भी चेंज होगा। सर इतने तो नहीं याद होने वाले। अब जुगाड़ समझ लो, अबे क्या है इसको, क्यों भैया जुगाड़ समझ लो बेटा। जुगाड़ क्या है बेटा, सुनो मेरी बात, कोई भी क्वेश्चन आपको दिया जाए आप क्या कर लोगे, एक तो ट्रायंगल समझ लो, क्या कर लोगे, ट्रायंगल समझ लो। दूसरा बेटा क्या है, यहां पर कुछ नामकरण कर दो ऐसे एबीसी। सर हमने कह दिया कि सर यहां पर मैं एंगल ले लेता हूं एक्स, क्या कर लेता हूं, एक्स ले लेता हूं, कोई मतलब एंगल ले लेते हैं अपन यहां पे। अब सुनो मेरी बात, अपन इतना तो जानते हैं ना, ये वाला तो डायलॉग याद होगा ना सभी को। अरे ये वाला डायलॉग, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, या तुम लोग ये भी पढ़े होगे, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, क्यों बेटा, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ये भी सुने होगे। पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, आप ये भी सुने होगे। अच्छा अपन कुछ और भी समझ सकते थे, हमारे कई बच्चों ने भेजा हमको कि पढ़ ले बेटा पढ़ ले, हार्ड है बहुत, हमने कहा मारेंगे बहुत तुमको, फिर अगर किसी ने हार्ड बोला तो आप ऐसे पढ़ा करो, पढ़ ले बेटा पढ़ ले हम हैं बॉस। क्या लिखेंगे इसको, पढ़ ले बेटा पढ़ ले हम हैं बॉस, आप ही बॉस हैं, समझ लगा मेरी बात। चलो सर, तो साइन क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। तो सर परपेंडिकुलर नीचे कुछ नहीं है तो वन ले लिया, परपेंडिकुलर नीचे कुछ नहीं है तो वन ले लिया। सर पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे तो आपको हाइपोटेनस कितना मिल जाएगा, root of one plus x square. कितना मिल जाएगा, root of one plus x square. आओ ना सर चेंज करते हैं, तो सर कॉस इनवर्स, कॉस क्या होता है, बेस अपॉन, अरे कॉस क्या होता है बेटा, ये क्या हुआ? परपेंडिकुलर अपॉन, अरे यार गड़बड़ हो गया थोड़ा सा, रुको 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 रुको, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, तो ये निकल कर आ जाएगा root of one minus x square, perpendicular upon hypotenuse, तो ये क्या निकल के आ जाएगा? बेस अपना पाइथागोरस से root of one minus x square. तो बेटे कितना हुआ? Cos inverse. Sir sine inverse x कुछ किसमें चेंज करना है? कॉस में। कॉस क्या होता है? बेस अपॉन हाइपोटेनस बेटा, तो बेस कितना? Root of one minus x square, base कितना? Root of one minus x square. Sir tan में चेंज करो, तो सर टेन क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो सर परपेंडिकुलर एक्स और बेस कितना? One minus x square. Sir cot, अब देखो इन गरीबों को तो याद ही नहीं करना, मेन कौन है? साइन कॉस टेन, इन गरीबों को तो याद ही नहीं करना बेटा। क्यों सर? टेन कॉट क्या होता है? टेन का उल्टा। कॉट क्या होता है बेटा? टेन का उल्टा बेटा, तो इसको उल्टा कर लो, तो ये हो गया sir one minus x square upon x. Sir अगली बार जरा सेक निकाल लेते हैं। सर सेक क्या होता है? कॉस का उल्टा बेटा, तो कॉस कहां पर है? ये रहा कॉस, तो सर वन अपॉन उल्टा कर दो। अब सर साइन था तो कॉसेक कहां है बेटा? तो कॉसेक साइन का उल्टा होता है बेटा। कॉसेक क्या होता है बेटा? कॉसेक हमारा साइन का उल्टा होता है सर, एक्स का उल्टा वन बाई एक्स हो गया सर। देखो ना, अरे बताइए ना, हो गया ना, खत्म हो गया ना। तो ये क्या है बेटा? चेंजमेंट वे। इससे क्या हम बिना याद करे कोई भी चीज एक दूसरे में चेंज कर सकते हैं बिना उसको लर्न करे। करेक्ट है भाई? चलिए इतनी बात I hope so मेरे सभी बच्चे समझ चुके हैं बेहतर तरीके से। तो सर एक बात और समझ लो, यहां पर एक क्वेश्चन लिख रहा हूं, मैंने लिखा सर ऐसे लिखा मैंने, मान लो sine sine inverse twelve upon thirteen plus में cos inverse x equal to मैंने दे दिया वन, ऐसे करके हमने कहा कि चलो भैया इसका आंसर बताओ, इसमें एक्स की वैल्यू क्या होगी। हमने मान लो कह दिया कि फाइंड एक्स, क्या कह दिया बेटा? हमने कह दिया मान लो फाइंड एक्स। सर कैसे कर रहे हो इसको? तो सर पहले तो अरे यार ये देखो ना, sine sine inverse twelve upon thirteen plus cos inverse x equal to, अबे साइन में वन कब होता है? 90 डिग्री पर, यानी कि पाई बाई टू पर। That means इसका मतलब हो गया कि sine inverse twelve upon thirteen plus में कॉस इनवर्स, इसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए बेटा? पाई बाई टू होनी चाहिए। अरे सर ये तो प्रॉपर्टी थी कि sine inverse x plus cos inverse x equal to pi by two, मतलब इन दोनों को क्या होना चाहिए बेटा? सेम होना चाहिए। तो एक्स की वैल्यू कितनी निकल आई बेटा? एक्स की वैल्यू निकल आई ट्वेल्व अपॉन थर्टीन। क्या हुआ? एक्स की वैल्यू निकल आई ट्वेल्व अपॉन थर्टीन। कंप्लीट। समझ गए भाई क्वेश्चन कैसे हो रहे? एक और देखो सर जरा, एक बात यहां पर और देख लो सर जरा, कौन सी बात देख लो सर, आगे चलकर आपको पढ़ना है डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन, तो वहां पर कई बार सब्स्टिट्यूशन का काम पड़ता है, मतलब कि कहां पर किसकी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करें। तो सर जैसे वन माइनस एक्स स्क्वायर है, तो ऐसे केसेस में एक्स की वैल्यू आप आइदर साइन थीटा पुट करें या फिर कॉस थीटा पुट करें। अब सर आपके मन में क्वेश्चन भी होगा क्यों पुट करें, याद करना है क्या? हमने कहा नहीं, हम तो बोलते ही नहीं कभी याद करने के लिए, अपन तो बोलते हैं सीखने के लिए। हम कभी नहीं कहते आपको याद करो, हमेशा बोलता हूं बेटा चीजों को सीखिए। ओके भाई, लर्निंग फेज में रहिए, अपने को सीखना है चीजों को। आओ भैया इसको सीख लेते हैं। सर ये कहां से बना हुआ है? अब तो थोड़ा सा ध्यान दो सर जरा। Sine square x equal to अगर हम लिखेंगे या फॉर्मूला याद करें आइडेंटिटी, तो बेटा ऐसे होती है। तो जरा बताना अगर मैं यहां पर साइन एक्स की वैल्यू लिखूं तो वो वन माइनस का कॉस स्क्वायर एक्स होती है कि नहीं? वो वन माइनस का कॉस स्क्वायर एक्स होती है कि नहीं? इसका मतलब समझ गए ना अपन, इसका मतलब अपन समझ गए ना बेटा कि सर ये वाला फॉर्मेट, ये वाला फॉर्मेट कैसा है, सेम। अब ये फॉर्मेट साइन में भी बनता है, कॉस में भी बनता है। इसका मतलब इसीलिए इसमें साइन और कॉस बोला गया है, क्योंकि one minus x square x की वैल्यू साइन या कॉस रखने पर कोई ना कोई फॉर्मूला बना लेती है, तो अपन वो रख लेते हैं। सर दूसरी चीज, सर मान लो कभी पर अंदर x one plus x square हो गया, अब कैसे बताओगे? तो बेटा सुन लो, यहां पे तुरंत सुन लो बेटा, तुरंत सुन लो बेटा, फॉर्मूला क्या है बेटा यहां पर? तो यहां पर आपने फॉर्मूला सुना होगा कि sec square x equal to one plus tan square x, सुने हो भैया? तो ये वन प्लस एक्स स्क्वायर किसका फॉर्मेट है? टेन का। ऐसा ही किसमें बनता है? कॉट में। तो इसका मतलब ऐसे केसेस में अपन एक्स की वैल्यू टेन थीटा या कॉट थीटा से काम चला सकते हैं। जनरली टेन थीटा ही रखा जाता है, ठीक है भाई। अपन काम चला सकते हैं किससे बेटा? टेन थीटा या कॉट थीटा से। अच्छा सर अब तो दिमाग में घुसने लगा कि अच्छा अगर सर आपने एक्स स्क्वायर माइनस वन दे दिया तो, अगर मान लो क्वेश्चन में एक्स स्क्वायर माइनस वन हो गया तो, तो सर ऐसे केस में अपन क्या करने वाले हैं, या तो सेक रखने वाले हैं या फिर कॉसेक। क्या रखने वाले बेटा? या तो हम सेक रखेंगे या फिर हम क्या रखेंगे बेटा, इसमें अपन लोग रखेंगे उठाकर कॉसेक थीटा। सर और भी कोई है क्या? हमने कहा सुनो ना, जैसे मान लो कभी one minus x one plus x ऐसे हो गया, कभी आपको क्वेश्चन में one minus x one plus x या one plus x upon one minus x ऐसे मिल गया, तो आप ऐसे केस में जनरली क्या करेंगे, कॉस टू थीटा रख लेंगे। क्यों सर? जैसे ही कॉस रखोगे तो ये बगल वाले वन को क्या कर लेगा, खत्म कर लेगा। क्या कर लेगा? बगल वाले वन को खत्म कर लेगा। तो अपन ऐसे में कॉस से काम चला सकते हैं। ये कुछ सब्स्टिट्यूशन के वे हैं जो हम लोग कई बार प्रूविंग करने के लिए यूटिलाइज करते हैं बेटा, कि भैया ये रख लो, इससे प्रूविंग अपनी हो जाएगी। कंप्लीट है भाई, आ जाओ फिर जरा। तो फिर बेटा आईटीएफ में इतनी बातें बेसिकली ऐसी हैं जो हमारे काम की है, ठीक है भाई। इतनी बातों से हम पूरे के पूरे चैप्टर को एनालाइज कर सकते हैं, लगभग हर क्वेश्चन को निपटाने का ट्राई कर सकते हैं बेटा। तो इतनी बातों से आपका जो चैप्टर का कॉन्सेप्ट है, जो अपने चैप्टर का बेस है बेटा, इस चैप्टर में कितने वेरिएशन होते हैं, क्या-क्या चीजें पॉसिबल है, और दूसरा अगर ये हो रहा है तो क्यों हो रहा है, हम लोग ऐसी हर एक बात को डिफाइन कर सकते हैं बेटा। I hope आप सभी बच्चों को मेरी बात समझ में आई होगी। तो अगर सभी बच्चों को मेरी बात समझ में आई है तो फिर इसका रिवीजन जरूर कर लें, जैसे मैंने बताया है एक बार वैसे ही रिवाइज कर लें तो आपको इस चैप्टर के बारे में सारी की सारी चीजें बिल्कुल यहां पर फिट हो जाएंगी। ये ऊपर वाले में जो मिला हुआ है, यहां पे जो मिला हुआ है, उसमें पूरा का पूरा स्ट्रक्चर आपका फीड हो जाएगा बेटे। ओके, तो आई होप आप सभी बच्चों को बातें क्लियर हो चुकी हैं। तो फिर हम लोग मिलेंगे अगली क्लास में अगले टॉपिक के साथ में। तो आज के लिए ये क्लास को यहीं पर करते हैं समाप्त। तो बेटे आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आफ्टर द ब्रेक। तब तक के लिए मेरे बच्चे टाटा बाय बाय, जय हिंद, लव यू ऑल मेरे बच्चों।